सर, क्या आप डांस करते हैं?
Uh,
बिल्कुल।
how can I not?
मगर कहाँ, कब? क्या आप घर पर होते हैं तो बस फुल वॉल्यूम पर म्यूजिक लगाकर खली बली पर नाचते हैं?
देखिए, मेरे लिए डांस संगीत की धुन पर नाचना नहीं है। मैं नाचता हूँ क्योंकि मैंने जीवन के साथ ताल पाली है।
मैं इसी की बात कर रहा हूँ।
तो अगर हमें इसे थोड़ी गहराई में ले जाना है, क्योंकि मेरे ख्याल से लोग यही उम्मीद करते हैं कि आप मुझसे एक हल्का-फुल्का प्रश्न पूछेंगे और मैं उनके लिए उसे गहन बनाऊँगा। देखिए, ये कुछ ऐसा है, अभी जीवन का सारा अनुभव आप संवेदनाओं के माध्यम से करते हैं, जो आप देखते हैं, सुनते हैं, सूंघते हैं, चखते हैं और छूते हैं। ये अलग-अलग तरह की संवेदनाएँ हैं। तो जीवन के अपने सारे अनुभवों की व्याख्या आप अपनी बुद्धि में कई अलग-अलग तरीकों से कर सकते हैं, मगर मूल रूप से ये संवेदनाओं के कई तरह के मिश्रण हैं। तो वो भाव हैं, ये जीवन का अनुभव है। राग का मतलब है इसकी लय। इसमें हमारी कोई भागीदारी नहीं है। अस्तित्व ने हमारे लिए लय पहले ही तय कर दी है। इस जीवन को जीने की हमारी क्षमता लय की ताल पाने पर निर्भर है। अगर आप ये ताल पा लेते हैं तो आप नाचते हुए जीवन जिएँगे। आपका जीवन ही एक डांस की तरह होगा। अगर आप ताल नहीं पाते तो आप जीवन की प्रक्रिया से कुचले जाएँगे।
अपना ताल पाएँ।
So,
अगर आप ऐसा म्यूजिक बजाते हैं जो आपके दिमाग पर हावी हो जाता है, लोग अपने खुद के विचारों और भावनाओं से दब जाते हैं। अफसोस की बात है कि ज्यादातर लोगों के लिए इंसान में जो दिमागी विकास हुआ है वो एक बाधा बन गया है। उन्हें लगता है कि कष्ट और दुख कई कारणों से होते हैं। नहीं, इसका सिर्फ एक कारण है। आपकी बुद्धि आपके खिलाफ हो गई है, बस इतना ही हुआ है। विचार और भावनाएँ मूल रूप से आप ही पैदा करते हैं, उन्हें आपकी मर्जी के अनुसार होना चाहिए। मगर इन विचारों और भावनाओं के काबू से बाहर होने के कारण वो जीवन की लय को महसूस नहीं कर पाते। उनकी मानसिक हकीकत पूरी तरह हावी हो चुकी है उनके अस्तित्व की हकीकत पर। तो जब आप ऊँची आवाज पर म्यूजिक बजाते हैं जो आपके भीतर हमला कर रहा हो, सिर्फ आपके कानों से नहीं, पूरे शरीर से, शरीर की हर कोशिका हिलने लगती है। जब आवाज आपके ऊपर इस तरह हमला करती है तो मानसिक हकीकत एक तरह से गायब हो जाती है और लोगों को मजा आता है, एक तरह का आनंद मिलता है।
तो म्यूज़िक और डांस के आनंद का मजा लेना ठीक है, मगर कब तक? आप काफी फिट हैं, मगर फिर भी आपकी क्षमता सिर्फ चार घंटों की है। जो लोग आपके जितने फिट नहीं हैं, वो चार मिनट भी नहीं नाच पाएँगे। यही सच है। तो जब आप सिर्फ चार मिनट या चार घंटे या ऐसे ही कुछ समय तक लय पाते हैं, इसका मतलब है कि आप सिर्फ अपने अस्तित्व की प्रकृति से जीवन की ताल को नहीं जान पाएँगे।
So one must know the ecstasy of existence, not ecstasy of action alone.
हमें अस्तित्व के आनंद को जानना चाहिए, सिर्फ कुछ करने के आनंद को नहीं। अगर आप कोई चीज करके खुशी या आनंद पाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप उस चीज के गुलाम बन जाएँगे। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप यहाँ मौन बैठकर भी आनंद में रह सकें। ऐसा हर एक इंसान के साथ होना चाहिए, वरना आप किसी न किसी चीज के गुलाम बन जाएँगे। शायद म्यूजिक, शायद डांस, ये सब आपको मार डालेगा। अगर आप 24 घंटे नाचेंगे तो मर जाएँगे।